कौन कहता है आसमान में छेद नहीं होता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं हूं शैली और आप देख रहे हैं NJP INDIA. एक साधारण परिवार में आज ही के दिन 10 फरवरी 1945 को जन्मे राजेश्वर प्रसाद के महान किसान नेता राजेश पायलट बनने की कहानी कुछ ऐसी ही है। उनका जीवन किसानों के लिए भी उतना ही प्रेरणादायक है जितना मजदूरों के लिए। उनका जीवन युवाओं के लिए उतना ही प्रेरक है जितना समाज के प्रबुद्ध कहलाने वाले वर्ग के लिए। यह महान होकर भी जमीन से जुड़े ऐसे नेता थे जिनका गुर्जर बिरादरी के बाहर भी उतना ही सम्मान था जितना वीर गुजरों में। यह अपनी किशोर अवस्था में लुटियन दिल्ली में स्थित मंत्रियों की कोठियों पर दूध बेचते थे, लेकिन उनका बौद्धिक बल इतना प्रबल था कि आगे चलकर यहीं से उनकी महान नेता बनने की राह निकली। पायलट ऐसे नेता थे जिनकी पूरे देश में किसानों के बीच और युवाओं के बीच अपनी खास पहचान थी। हालांकि उनके बेटे sachin pilot का राजनीतिक कद भी काफ़ी बड़ा है, लेकिन सीनियर पायलट के सामने जूनियर पायलट को अभी लंबा सफ़र तय करना है। आज हम वरिष्ठ पत्रकार और स्वर्गीय राजेश पायलट के मित्र रहे महेश कुमार वैद्य के अनुभव के बारे में जानेंगे।
शैली, राजेश पायलट जी के बारे में आप पूछना चाह रही हैं तो उनसे मेरी मित्रता गहरी थी। रेवाड़ी, कोटपुतली, अलवर, जयपुर, गुरुग्राम, यहाँ के जो गुर्जर समाज के और दूसरे समाज के लोग उनके पास दिल्ली जाया करते थे, उनसे मिलना होता था, मेरा भी उनसे मिलना होता था। धीरे धीरे उनसे घनिष्ठता बढ़ती गई, लेकिन दो ऐसे अवसर आए जब मुझे उनको निकट से देखने का, उनके विचार सुनने का अवसर आया। एक अवसर था रेवाड़ी से हेलीकॉप्टर में हमने उड़ान भरी थी नारनौल के लिए, और वहाँ बाछोद हवाई पट्टी पर भी हमारी बातें हुई और हेलीकॉप्टर में भी हमने बातें की। और दूसरा अवसर था दिल्ली में जब उन्होंने कांग्रेस की अध्यक्ष के खिलाफ राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव लड़ा था। पायलट लोकतांत्रिक मूल्यों के समर्थक थे। उनके मन में एक दर्द था कि लुटियंस दिल्ली में सिर्फ खास लोग ही क्यों रहें, एक गांव का आम किसान, आम गरीब, जो कमज़ोर वर्ग है, वो क्यों नहीं लुटियंस दिल्ली में फैसला लेने में भागीदार बने। ये पायलट साहब की ये पीड़ा थी जो है। उनसे जब भी मेरी बातें हुई, उनके मन में कमज़ोर वर्ग के प्रति हमेशा दर्द नज़र आया। उनके बारे में कुछ कहना सूरज को दीपक दिखाने जैसा है। वे हर वर्ग के, वो वर्ग भेद नहीं करते थे, वो गरीब अमीर मतलब सबको समान दृष्टि से देखते थे। और चुनाव के दौरान भी उनके चुनाव क्षेत्र दौसा में मेरा जाना हुआ तो आम लोगों के पास उनमें ऐसा जादू था कि आम लोग उनके पास खींचे चले आते थे और उनमें ऐसा कभी अहंकार नहीं रहा कि वह एक महान नेता है।
1974 में उनका विवाह रमा पायलट से हुआ। पायलट जब दिल्ली में अपने संसदीय क्षेत्र दौसा जाते थे तो रास्ते में गुरुग्राम, रेवाड़ी, अलवर व जयपुर जिले के अपने समर्थकों से मिलते हुए जाते थे। उनका स्वागत करने के लिए सिर्फ गुर्जर बिरादरी के लोग ही नहीं थे, बल्कि 36 बिरादरी के लोग मौजूद रहते थे। भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान वर्ष 1971 में उन्होंने अहम भूमिका निभाई थी। राजीव गांधी के खास मित्रों में उनकी गिनती होती थी। राजीव के कारण ही उन्होंने वायुसेना से त्यागपत्र देकर वर्ष 1980 में भरतपुर से चुनाव लड़ा और जीत हासिल की। इसके बाद वह वर्ष उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ अट्ठानवे और वर्ष 1999 में दौसा से लगातार सांसद चुने गए। यह उनकी समाज के बीच राजनीतिक पकड़ का एक परिचायक था। वर्ष उन्नीस सौ चौरासी का चुनाव जीतने पर जब राजीव गांधी प्रधानमंत्री बने, तब उन्हें भूतल राज्य मंत्री का दायित्व सौंपा गया। कश्मीर में उनका लगाव जगजाहिर है। राजनीतिक का यह चमकता सितारा हमसे लगभग 55 वर्ष की उम्र में उस समय दूर हो गया, जब एक सड़क हादसे में उनका निधन हो गया। हादसे के समय वह अपनी गाड़ी खुद ड्राइव कर रहे थे। कांग्रेस के लिए भी पायलट का जाना किसी बड़े झटके से कम नहीं था। राजेश पायलट के साहस का अनुभव इसी बात से लगाया जा सकता है कि उन्होंने चंद्रस्वामी जैसे ताकतवर तांत्रिक को जेल भेजने में कतई झिझक नहीं दिखाई, जबकि चंद्रस्वामी के तत्कालीन प्रधानमंत्री से निकटता जगजाहिर थी। राजेश पायलट को जैसे ही चंद्रस्वामी के खिलाफ शिकायत मिली, उन्होंने केंद्रीय गृह राज्य मंत्री के रूप में कार्रवाई करने में कोई देर नहीं की। उन्होंने स्वाभिमान से समझौता नहीं किया। पायलट के समर्थक अब उनके बेटे sachin pilot में भी उन्हीं गुणों को देख रहे हैं। बहरहाल एक दूध बेचने वाले के पहले पायलट बनने और फिर महान किसान नेता बनने की यह एक ऐसी प्रेरक कहानी है जो आगे आने वाली पीढ़ियों को सीखने की प्रेरणा देती रहेगी।